हलो गाईस मेरा नाम है साक्षी सच्षदीवा आज की वीडियो में हम लोग बात करते हैं अपने रो और कोलम की हाइट और विर्थो हम लोग कैसे बढ़ाएंगे तो देखिए हम लोग इसको हम लोग डिलीट करते हैं और मैं एक शीट चेंज करते हूं यहां से मैं यह नहीं करना है ए और वन की ऊपर एक है चोटा सब देखिए मैं इसको जूम करके आपको दिखाती हूं यह देखिए कुछ इस तरह का यह बॉक्स आपको नज़र आ रहे हैं यहां पर आप क्लिक करेंगे और यहां से हम पूरी शीट का बोर्डर हाइलाइट करेंगे तो आप इस तरह जैसे भी कर सकते हैं अब यहां पर हम बात करते हैं रो और कोलम की विर्थ को बढ़ाना देखिए बाई डिफोल्ट हमीशा रो की हाइट रहेगी 15 पिक्सल ठीक है आप इस रो की हाइट को बढ़ाना चाहते हैं तो मैंने बुला मुझे 70 पिक्सल तक चाहिए तो देखिए आपकी यहां पर 70 पिक्सल तक सेट हो चुकी है वापिस में इसी पर चलते हूं फॉर्मेट पर और ऑटो फिट कर देती हूं तो जितनी दी वह वैजिटी रह जाएगी इसके बाद होते हैं यहां पर कोलम की विर्थ कोलम की विर्थ बाई डिफोल्ट होते हैं 8.43 यहां से चाहते हैं यहां चुकी है अब आप इसकी विर्थ को बढ़ाना चाहते हैं आप चाहते हैं 50 पिक्सल तो देखिए आपकी चेंज हो जाएगी इसको भी आप ऑटो फिट यहां से कर सकते हैं और डिफॉल्ट विट चेक करेंगी तो आपके पास आ जाएगी यह आपकी डिफ यह मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ और यह उसके बार में यहां पर प्वार्मेट पैनल से इसको रिपीट कर रहे हैं अन हाइड करना है तो अन हाइड प्रॉस इसी तरह से इनकिस आपको अगर यह कॉलम्स को हाइड कराना है तो मैंने सेलेक किया यहां पे और यहां से मैंस करते हूं हाइड कॉलम्स तो देखे एबी सी तीनों कॉलम्स मेरी हाइड हो चुकी है इनको अन हाइड करना चाहती हूं मैं वापिस तो सेलेक करेंगे और यहां से अन हाइड कॉलम्स अब शीट नमबर मेरी 5 है इसी को भी मैं हाइड करना हूँ शीट को ही हाइड कर जिसको आप अनहाइड करना चाहते हैं तो मैंने शीट नंबर 5 है यह मुझे अनहाइड करने हैं ओके करते हैं मेरी शीट नंबर 5 यहां पर वापस चुगी है इसके बाद हरी नेम करना यह मैं आपको पहले भी बता चुकी हूं अधिक है नाम चेंज कर दिया मूव और कॉपी करना भी मैं आपको बता चुकी है मेरी पहले वली वीडियो के अंदर की हम एक शीट को एक बुक से दूसरी बुक के अंदर हम कैसे मूव करेंगे या पर उसके कॉपी करके उसको हम कैसे मूव करेंगे तो यह सब चीज़े में कि अब को पहले बता चुकी है अब रोटकेट शीट यहां पर क्या करते हैं शीट का पास्टर लगादेंगे कि यहां पर परसंट चेंज़ेश नहीं कर पाएगा देखो कि यह क्या चीज़े यह सेलक्षिन मेंने क्या कर दिया कर दी है अब आप काम नहीं कर सकते हैं काम करने के लिए वापिस अन प्रोटेक्ट करने हैं अब आप काम कर सकते हैं जो भी आपस में करना चाहें चाहें तो यह होता है हमारी सेल्स की हाई ट्विर्ट को बढ़ाना नाम चेंज करना रिनेम मतलब कर देना उसको डिलीट कर दे तो यह सारे options हम लोग कहां पे कर सकते हैं format menu पे जाके home tap के अंदर sales step format पे जाएंगे और यहां से हमारा format मिलेगा जहां से why default भी check कर सकते है row column की height क्या है और हम लोग यह भी check कर सकते हैं कि अगर अपनी और बढ़ानी है तो हम कैसे बढ़ाएंगे के पाओ आंगे टो इसके अंदर एक option आता है मेर लोकसल का तो passport नेक्स फिडियो में आपको बताते हुए यह लोकसल हमारा क्यासे बाम करे गया तो इस वीडियो में इतना इंग काईज और नैक्स फ्याइब में मैं आपको अपने लोग सेल आप्शिंस के बारे में बताती हूं और आगा पसंद आये तो उसे शेर जरूर करिए अंक्यू